हाँ दोस्तों, मेरा नाम है चिराग, आप देख रहे हैं technical Chirag YouTube channel. No time pass, no time waste, only best. दोस्तों आज की वीडियो के अंदर एक चीज़ बताने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि वूफर होता है वो बेस और ट्रेबल और वॉइस तीनों निकालता है, और स्पीकर होता है वो ओनली आवाज़ निकालता है। और अगर बात करें subwoofer की तो दोस्तों वो ओनली बेस निकालता है। तो क्या ऐसा सही है? मैं बताता हूँ, ऐसा सही नहीं है। आपका जो subwoofer है वो आवाज़ भी निकालता है, बेस भी निकालता है, subwoofer की जो बेस होती है वो भी निकालता है, लेकिन डिपेंड करता है आप उसको चला कैसे रहे हो। subwoofer कोई ऐसा मायावी यंत्र नहीं है कि आपको केवल बेस ही निकाल के देगा, ठीक है। उसके लिए किया क्या जाता है, जैसे ट्विटर के लिए किया जाता है कि यार मिड फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी कम कर दी जाती है, हाई फ्रीक्वेंसी ही आगे जाती है। और आगे ड्राइवर भी ऐसा दे रखा है कि वो उसको हाई को बहुत अच्छे से प्ले कर सकता है। सेम सिस्टम रिपीट है subwoofer के लिए भी। subwoofer के अंदर क्या करता है, हाई हाई जो फ्रीक्वेंसी होती है उसको थोड़ी कम कर देते हैं, मिड को हल्की सी कम कर देते हैं, और जो लो फ्रीक्वेंसी है उसको बढ़िया से जाने देते हैं और थोड़ी बूस्ट करके भेजते हैं, क्योंकि वो subwoofer है, ठीक है। तो वहाँ पे लो फ्रीक्वेंसी बूस्टेड होके जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है सामने ड्राइवर भी वैसा ही है ये वाला, तो यार बजना ही है, बेस तो आना ही है। लेकिन लोगों का मानना ये हो जाता है कि नहीं यार अगर subwoofer है तो ये तो ओनली बेस ही निकालेगा, चाहे मैं इसको कहीं भी कनेक्ट कर दूँ, चाहे मैं स्पीकर पे लगा दूँ, चाहे कहीं भी लगा दूँ, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। ये आपका subwoofer है, देख लो एक बार ये वाला, और ये आपका स्पीकर है, ये आपका वूफर है। आप देखो बड़े वूफर तो मेरे को मिले नहीं, छोटे ये इतने इतने से। एक बार एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ क्या चीज़ है। ये वूफर है, ठीक है, और ये आपका हो गया स्पीकर कुछ इस टाइप का, ठीक है, और ये आपका subwoofer है, ठीक है। तीनों चीज़ देख लिया आपने। अब अगर तीनों को प्ले करने की बात करें ना, ये वाला ओनली आवाज़ निकालेगा ट्रेबल के साथ में, ये वाला है थोड़ी बेस थोड़ी आवाज़ थोड़ी ट्रेबल निकाल देगा, और ये वाला है ये क्या निकालेगा, ओनली बेस, बिल्कुल नहीं, ये भी निकालेगा बेस आवाज़ थोड़ी बहुत ट्रेबल सब कुछ निकालेगा। लेकिन फ़र्क इतना सा रहता है कि जो subwoofer है ये अपना ओनली बेस को चलाने के लिए बनाया गया है। और आपको एक चीज़ नोटिस होगी, आपका जो hometheater वगैरह होता है उन पर पीछे लिखा होता है कि do not touch subwoofer box या फिर subwoofer मैग्नेट या फिर subwoofer, ऐसा लिखा रहता है। क्यों लिखा रहता है? क्योंकि इस पर इतनी ज़्यादा पावर जाती है बेस की, बेस की फ्रीक्वेंसी इतनी ज़्यादा जाती है, तभी जाके ये इतना अच्छा बेस निकाल पाता है और दूसरी आवाज़ें कम निकाल पाता है। लेकिन अगर आप hometheater को खाली बजाओगे, आपके स्पीकर के वायर निकाल के बजाओगे, फिर भी hometheater के अंदर से आपको वॉइस सुनाई जाती है कि मतलब कि क्या बज रहा है, आपको अंदाज़ लग जाता है। हाँ, वो निकालता बहुत ज़्यादा बेस है, इसका मतलब यही है कि जो फ्रीक्वेंसी से सारा उनका कंट्रोल है, ना कि ड्राइवर का कंट्रोल है, समझ गए। तो मैं आपको फटाफट दिखा देता हूँ एक बार। ये चलाता हूँ वूफर, थोड़ी सी आवाज़ इसकी सुनाऊंगा, थोड़ी सी इसकी सुनाऊंगा, थोड़ी सी इसकी सुनाऊंगा, क्योंकि मेन ये है, ठीक है। तो फटाफट कंटिन्यू करते हैं, पहले इसके कनेक्शन कर लेते हैं। चलो नया लाया हूँ, इसको कनेक्ट करते हैं, इसको बजाता हूँ, फिर उसको बजा लेंगे स्पीकर को, फिर subwoofer को बजा लेंगे। ये भी आवाज़ें निकालता है, बिल्कुल जो स्पीकर होता है बिल्कुल वैसे ही बजेगा। लेकिन इसको अगर आप किसी भी बेस यूनिट पे आ, कह सकते हैं अटैच करोगे जो ओनली बेस निकालता है, तो ये subwoofer बनेगा। बाकी नॉर्मली अगर आप यहाँ पे स्पीकर पे चलाओगे तो ये आवाज़ निकालेगा, ऐसी बात नहीं है। तो फटाफट से कनेक्शन कर लेते हैं।
तो ये तो ये देख सकते हैं, मैं बेस बिल्कुल कम कर लेता हूँ और केवल आवाज़ प्ले करते हैं। अब फटाफट subwoofer लगाता हूँ, subwoofer की आवाज़ सुनो। ये कनेक्टेड है, अब मैं चलाता हूँ इसको। तो दोस्तों अब आपको समझ आ गया होगा कि सारा फ़र्क जो होता है वो फ्रीक्वेंसीज़ का होता है। अगर यहाँ पे बेस की फ्रीक्वेंसी जा रही होती तो ये भी बेस प्ले कर रहा होता, वोकल्स प्ले नहीं कर रहा होता। लेकिन सारी फ्रीक्वेंसी एक साथ जा रही है तो ये डिस्ट्रॉय फ्रीक्वेंसी भी प्ले कर रहा है, इसके अंदर वोकल्स भी आ रहे हैं, वॉइस भी आ रही है, बेस भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। तो होपफुल आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मैं आपसे मिलूंगा ऐसी किसी दूसरी वीडियो के अंदर। वीडियो का टारगेट रखते हैं ओनली सौ लाइक्स का, तो पूरा करवा देना। अब मैं मिलूंगा और किसी वीडियो में।